Hello friends, so welcome to one more video. और इस वीडियो में बात करने जाऊंगा मैं जो आपके न्यूमेटिकली कंट्रोल्ड वॉल्व होते हैं उसकी असेंबली किस तरह से होती है। pneumatic valve बेसिकली जो इंडस्ट्रियल वॉल्व होते हैं इसमें तीन तरह से उसके ऑपरेशन हो सकते हैं। एक तो मैनुअल ऑपरेशन हो सकता है। मैनुअल ऑपरेशन का मतलब उसके ऊपर हैंड व्हील लगा होगा और उस हैंड व्हील को आप जब है ना क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज घुमाएंगे तो उसकी ओपनिंग और क्लोजिंग होती है। दूसरा, ऐसे वॉल्व जहाँ पे आपको ज़्यादा लोड चाहिए होता है, है ना, या ज़्यादा बड़े वॉल्व होते हैं, उनको ऑपरेट किया जाता है हाइड्रोलिक सिस्टम से, है ना। उसमें हाइड्रोलिक सिलेंडर लगा होगा, पावर पैक लगा होगा और उसकी वजह से जो बड़े बहुत बड़े वाल्व होते हैं जिनका मरीन एप्लीकेशन में या कहीं इस तरह से यूज़ करते हैं, तो उन वॉल्व को ऑपरेट कराने के लिए आपके पास हाइड्रोलिक सिस्टम लगा रहता है। तीसरी इसमें कैटेगरी आती है न्यूमेटिकली एक्चुएटेड वॉल्व। तो इसमें क्या होता है, बेसिकली वॉल्व की ओपनिंग और क्लोजिंग कराने के लिए न्यूमेटिक सिस्टम लगा होता है, है ना। फॉर the time being यदि आप स्टूडेंट हैं तो आपको ये समझ में आना चाहिए हाइड्रोलिक सिस्टम क्या होता है और न्यूमेटिक सिस्टम क्या होता है। बेसिकली वो सिस्टम जिसमें वर्किंग फ्लूइड लिक्विड यूज़ होता है उसको हम हाइड्रोलिक सिस्टम बोलते हैं, और वो सिस्टम जिसमें आपका वर्किंग फ्लूइड होता है वो यूज़ होता है गैसेस, है ना, या एयर यूज़ होती है, उसको हम न्यूमेटिक सिस्टम बोलते हैं। आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं आपको बताऊंगा एक न्यूमेटिकली एक्चुएटेड इंडस्ट्रियल वॉल्व होता है उसकी किस तरह से असेंबली की जाती है और कैसे उसकी टेस्टिंग वगैरह भी करते हैं। तो आइए वीडियो के थ्रू हम समझते हैं। ये आप देख सकते हैं वॉल्व है, वॉल्व की बॉडी है और वॉल्व की बॉडी के अंदर एक शीट होती है। ये शीट बेसिकली ऊपर नीचे होती है जिसकी वजह से वॉल्व की ओपनिंग और क्लोजिंग होती है। जो वॉल्व की बॉडी है ये पूरी एक सिंगल कास्टिंग से बनती है और यहाँ पे जो वॉल्व की बॉडी है ये SS stainless steel की बनी होती है। जनरली पहले कास्टिंग आती है, कास्टिंग को फिर लेते, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर ये बेसिकली जो हाथ लगा के मैं बता रहा हूँ ये क्लैंप होते हैं, है ना। ये क्लैंप जैसे किसी बॉडी के ऊपर इसको माउंट करना है तो ये क्लैंप के थ्रू आप माउंट करते हैं। ये जो डिस्क है ये ऊपर नीचे होती है और इसको ऊपर नीचे कराने के लिए आपका न्यूमेटिक सिस्टम लगा रहता है। और ये आप यहाँ पे देख रहे हैं ये सीलिंग के लिए भरा जा रहा है और इसमें जो सीलिंग के लिए भरा जा रहा है इसको, ये है आपका PTFE, जिसको हम पॉली टेट्राफ्लोरोइथेन भी बोलते हैं, PTFE, है ना, जिससे इसके अंदर से जो भी लिक्विड है या कुछ भी फ्लो होगा, है ना, वो लीकेज ऊपर की तरफ ना हो, तो उसके लिए इस तरह से ये पूरा सीलिंग प्रोवाइड करते हैं। और ये आप देख सकते हैं इसके ऊपर एक और हेड माउंट किया जाएगा और यहाँ पे अभी ये स्टड लगाया जा रहा है। स्टड लगाने के बाद इसके ऊपर एक कैप या एक प्लेट माउंट की जाएगी। ये आप देख सकते हैं स्टड। स्टड आप समझते होंगे बोल्ट जिसका हेड नहीं होता है, है ना, बिना हेड का जो बोल्ट होता है उसको हम स्टड बोलते हैं। और इसको दोनों तरफ से आप क्लैम्प कर सकते हैं।
ये आप देख सकते हैं पूरा प्रोसेस किस तरह से हो रहा है। ये सबसे पहले इस तरह असेंबल कर दिया और उसके बाद इसके ऊपर अब अभी प्लेट आप लगाने जा रहे हैं। इसमें अलग अलग साइज़ के आते हैं बेसिकली। ये आप देख सकते हैं जो pneumaticcylinder है उस pneumaticcylinder के ऊपर एक क्लैंप लगाया जा रहा है। इस क्लैंप से आपका ये जो प्लेट है ये कनेक्टेड होगी, जो कि अभी आप वीडियो को पूरा देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। ये आपका स्पैनर है, स्पैनर से आपका जो बोल्ट वगैरह है उनको टाइट किया जा रहा है। ये आप ऊपर का प्लेट देख रहे हैं, इस प्लेट पर स्टड के ऊपर आप इसमें बोल्ट लगा जाएगा। बोल्ट है, नट लगाया जाएगा बेसिकली, वॉशर, और वॉशर से फिर नट लगाया जाएगा। और यही जो प्लेट है इसके साथ जो pneumaticcylinder है उसको अटैच किया जाएगा। ये आप देख सकते हैं pneumaticcylinder है जिसको अटैच किया जा रहा है इससे। ये देख सकते हैं क्लैंप किस तरह से लगाया है। और अभी जो आपका pneumaticcylinder है उसको माउंट करने के लिए ये आप देख सकते हैं क्लैंप, यहाँ पे जो pneumaticcylinder का पिस्टन है, पिस्टन रॉड है, और जो नीचे वाली शीट है जो कि ऊपर नीचे होगी उसको कनेक्ट कर दिया। तो जैसे ही आपका पिस्टन रॉड ऊपर नीचे मूव करेगा वैसे ही आपकी जो शीट है वो ऊपर नीचे मूव करेगी, जिससे ओपनिंग और क्लोजिंग होती है। ये यहाँ पे ये देख रहे हैं, इनसे बेसिकली जो न्यूमेटिक लाइन आएगी, जो एयर वाली लाइन आएगी उसको कनेक्ट किया जाएगा। और ये इस तरह से कर दिया है। इसके बाद यहाँ पे इसको सपोर्ट करने के लिए दो प्लेट्स लगाई जाएंगी। ये नट बोल्ट से इसको क्लैम्प कर दिया जाएगा नीचे और उसमें, जिससे आपका सिलेंडर है, सिलेंडर को सपोर्ट करने के लिए ये पूरा सेटअप लगा जा रहा है। और इनको ऑपरेट कराने के लिए आपका पास एक कंप्रेसर वगैरह का पूरा सेट लगा रहता है इसके पीछे। मतलब जहाँ भी इस तरह का बॉल लगे रहेंगे तो वहाँ पे आपको कंप्रेस्ड एयर की ज़रूरत पड़ेगी इसको ऑपरेट कराने के लिए। और इसके बाद जैसे ही आप वीडियो आगे देखेंगे तो इसमें इसकी टेस्टिंग किस तरह से की जाती है वो भी दिखाया जाएगा। ये आप देख सकते हैं कंप्रेसर और उसका जो एयर टैंक है वो रखा हुआ है, मोटर है ना, और ये मोटर से आपका 2 सिलेंडर जो कंप्रेसर है वो रखा हुआ है ना। इसको मल्टी सिलेंडर, एक लो प्रेशर एक हाई प्रेशर सिलेंडर होगा इसमें। और ये आपका यहाँ पे ये ट्यूब्स आ रही हैं।
ये भी क्लैंपिंग ही की जा रही है उसकी। और यहाँ से ये बेसिकली इसको ऑपरेट करते हैं, मतलब एयर का डायरेक्शन तय करते हैं कि ऊपर से एयर को डालना है या नीचे से एयर जाएगी, क्योंकि एयर की वजह से उसका जो पिस्टन है उसका मूवमेंट होगा, और पिस्टन के मूवमेंट की वजह से पिस्टन रॉड का मूवमेंट होगा, और पिस्टन रॉड की मूवमेंट की वजह से जो प्लेट है या डिस्क है वो ऊपर नीचे होगी, जिससे आपका वॉल्व ओपनिंग और क्लोजिंग होगी। अभी पूरा लग गया है, ये कंप्लीट असेंबली हो चुकी है। अब इसके बाद इसकी टेस्टिंग की जाएगी। ये देखिए बोल्ट वगैरह बिल्कुल टाइट करना पड़ता है अच्छे से, अदरवाइज़ ये प्रेशर की वजह से या लोड की वजह से खुल सकते हैं। तो चलाने से पहले इंश्योर करना पड़ता है कि आपके बोल्ट वगैरह सही से टाइट हैं या नहीं। अब की जाएगी इसकी टेस्टिंग। ये देखिए यहाँ से ऑपरेट किया जा रहा है इसको। अभी बॉल की शीट है ऊपर की तरफ आ गया, अब फिर ये ऑपरेट किया, बॉल की शीट नीचे की तरफ आ गया, है ना। तो जैसे इंडस्ट्रियल वॉल्व होते हैं, गेट वॉल्व, उसी तरह से इसकी ओपनिंग और क्लोजिंग हो रही है। So thank you, this is it. Thank you for watching. Please do subscribe my channel.